नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। महाराष्ट्र से जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है। महाराष्ट्र में UddhavThackeray की सरकार गिरी थी, जो महाविकास अघाड़ी सरकार थी, लेकिन मातोश्री के सम्मान में अभी तक सब चुप्पी साधे बैठे थे। लेकिन आज बहुत बड़ा खुलासा मातोश्री के कह सकते हैं यहां पर तमाम बातों को लेकर हुआ है। 100 करोड़ की बातें सामने आई है मातोश्री से जुड़ी। आखिर क्या है पूरा मामला, कैसे UddhavThackeray को जमकर घेरा जा रहा है दशहरा रैली से पहले। आदित्य ठाकरे के कल 3000 से ज्यादा युवा समर्थक कह सकते हैं, जो समर्थक थे जिस वर्ली इलाके क्षेत्र से थे, वहां से शिंदे गुट में शामिल हुए। वो एक हैरान कर देने वाली खबर थी। शिंदे को जान से मारने की धमकी मिली। उन सब के बीच ये खबर बहुत ज्यादा चर्चाओं का विषय बनती है। आर्टिकल दिखाते हैं आपको जिससे बातें साफ होती नजर आए। अ, सचिन वाजे वसूली के 100 करोड़ मातोश्री भेजता था। पहले UddhavThackeray पर आरोप था, अब यू टर्न यहां पर लेते नजर आए। दरअसल यहां पर आपको बता दें कि बुल्ढाना के सांसद prataprao jadhav ने शिवसेना पार्टी प्रमुख UddhavThackeray पर एक गंभीर आरोप लगाया। आरोप लगाकर उन्होंने यू टर्न लेने के लिए कहा है। उन्होंने कहा कि लेकिन महाराष्ट्र की राजनीति में अब यह मामला एक बार फिर तूल पकड़ने लगा है। शिंदे गुट के सांसद prataprao jadhav ने आरोप लगाया कि महाविकास अघाड़ी सरकार के वक्त पुलिस अधिकारी सचिन वाजे को तत्कालीन गृह मंत्री अनिल देशमुख के आदेश से मुंबई के बार और रेस्टोरेंट से 100 करोड़ की वसूली के लिए कहा गया था। वसूली का यह पैसा वाजे सीधा मातोश्री भेजा करता था। शिंदे गुट के ही एक अन्य नेता किरण पास-, पावस्कर ने कहा कि UddhavThackeray की इस मामले में भूमिका की जांच की जाए, लेकिन अपनी प्रतिक्रिया देते हुए ठाकरे गुट के नेता किशोरी पेडनेकर ने इस आरोप को बेहद नीच और घटिया बताया और कहा कि तैयार स्क्रिप्ट के तहत UddhavThackeray पर हमले किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ मुंबई बीजेपी के अध्यक्ष आशीष शेलार ने कहा कि प्रताप राव जो कुछ भी गलत नहीं कर रहे, अधिकृत जानकारियों के मुताबिक बर्खास्त पुलिस अधिकारी सचिन वाजे शिवसेना का कार्यकर्ता था। वह जब से सस्पेंड था, UddhavThackeray के दबाव में उनकी, अ, कहीं उसकी पूर्ण बहाली करवाई गई। ये सब कोर्ट के रिकॉर्ड में है, जग जाहिर है। सांसद ने लिया यूटर्न, कहा मातोश्री नहीं अगाड़ी के लिए ये स्टेटमेंट था, यानी महाविकास अघाड़ी के लिए स्टेटमेंट था, लेकिन उन्होंने मातोश्री का यहां पर नाम ले लिया। जबान पर नहीं था लगाम, अगाड़ी के बदले मातोश्री कह गए श्रीमान। यहां पर सांसद prataprao jadhav ने कहा कि कहा है वो वाजे, कहा है अनिल देशमुख, और अनिल देशमुख और पुलिस अधिकारी सचिन वाजे इस वक्त जेल में है। ये लोग महीने महीने वसूली करते थे। इनकी तरफ मातोश्री, अ, कहीं ना कहीं मातोश्री से यहाँ पर कह सकते हैं हर महीने यहाँ पर जो बातें निकल कर सामने आती थी, हर महीने 100 करोड़ खो के जाते थे। ये बयान जाधव ने बुल्ढाना में हिंदू गर्व योजना कार्यक्रम को संबोधित करते हुए दिया था। ये अपने आप में बहुत बड़ा खुलासा है। मातोश्री नहीं अगाड़ी के खिलाफ कहा, UddhavThackeray का नाम नहीं लिया। ये बातें निकलकर सामने आई इस मामले पर। शिवसेना की लड़ाई लगभग जारी है और चुनाव आयोग अब फैसला करेगा कि शिवसेना का क्या मामला निकलकर सामने आता है। लेकिन मातोश्री को लेकर जो खुलासा हुआ है कि मातोश्री ने अगाड़ी का नाम लेना चाहते थे, लेकिन, अ, जिस तरीके से UddhavThackeray के लिए इस समय हर एक चीज मुसीबत बन रही है, वैसे यही चीज बहुत बड़ी मुसीबत बनती क्योंकि 100 करोड़ से, अ, मामला जुड़ जाता सीधा। लेकिन अब इसकी सच्चाई भी सामने आ चुकी है। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।